गुड मॉर्निंग एवरीवन। क्लास है BSc PART THIRD, ठीक है। पेपर हम पढ़ रहे थे सेकंड, कौन सा था? सम्मिश्र विश्लेषण। और क्लास है आपकी 22। देखो लास्ट क्लास में कुछ परिभाषाएँ पढ़ी थी, आंतरिक बिंदु क्या होता है, ठीक है, स-, संवृत समुच्चय क्या, संवृत सेट क्या, समुच्चय क्या होता है, विवृत समुच्चय क्या होता है, इनकी हमने परिभाषा पढ़ी। आज भी थोड़ी बहुत परिभाषा है, उसके बाद फिर आज परिभाषा खत्म होने के बाद कुछ प्रमेय हैं, वो प्रमेय पढ़ेंगे। इसमें आपकी मेनली तीन चीज़ें हैं, एक तो आपका जॉर्डन कर्व है, और एक स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन है, और एक एक्सटेंडेड कॉम्प्लेक्स प्लेन है। ये तीन चीज़ मेन है। परिभाषा इसलिए आपको लिखाई जा रही है जिससे आप क्या होगे, जब इनको पढ़ो जॉर्डन कर्व को और स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन और एक्सटेंडेड प्लेन, विस्तार समतल बोलते हैं जिसको हिंदी में, तो इनको पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं ये परिभाषा आपके काम आने वाली हैं। इसलिए मैं इन परिभाषाओं को लिखा रहा हूँ और समझा रहा हूँ, क्योंकि इनको आपको समझ, समझ में आ जाएंगी ये परिभाषाएं, तो आप इनको, अ, जो प्रमेय आएंगी इनके ऊपर, जो मैंने आपको बताया जॉर्डन कर्व और ये इस टाइप की चीज़ें, वहाँ पर आराम से इनको कर सकते हो, समझ सकते हो। अगर परिभाषा नहीं आती होंगी तो वो चीज़ आपके समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं ये परिभाषाएँ बहुत काम आती हैं, ठीक है। तो और परिभाषा है आगे, जैसे अगली परिभाषा है बाह्य बिंदु। बाह्य बिंदु, इसकी परिभाषा लिखते हैं पहले, क्या है? किसी समुच्चय एस का, किसी समुच्चय एस का बिंदु जेड नॉट जो ना तो आंतरिक है, आंतरिक है और ना ही परिधि का बिंदु है। ये शायद आप मैंने कल लिखा दी थी, आप देख लेना, शायद मुझे याद नहीं कल लिखाई कि नहीं लिखाई, लिखवा दी थी शायद। ना ही परिधि का बिंदु है, बाह्य बिंदु कहलाता है। इसका मतलब ये है कि आपके पास कोई समुच्चय है एस, ठीक है। अब आपको ये कह रहा है किसी बिंदु समुच्चय एस का बिंदु जेड नोट जो ना तो आंतरिक है और ना ही परिधि पर है, यानी इस टाइप का, यानी यहाँ पे कोई पॉइंट होगा जेड नोट, तो देखो जेड नोट ना तो इसके अंदर आ रहा है ना इसकी परिधि पर आ रहा है, तो इस जेड नोट को क्या बोलेंगे हम, बाह्य बिंदु बोलेंगे। ये होता है बाह्य बिंदु, ठीक है। अगला है परिभाषा आपकी, अगली परिभाषा है व्युत्पन्न एवं संवरक, अ, संवरक समुच्चय। व्युत्पन्न एवं संवरक समुच्चय क्या होता है? देखो, समुच्चय एस के समुच्चय एस के सभी बिंदुओं का समुच्चय व्युत्पन्न समुच्चय कहलाता है। व्युत्पन्न समुच्चय कहलाता है। इसे एस डैश से प्रदर्शित करते हैं। यानी ये क्या कह रहा है कि समुच्चय एस के सभी बिंदुओं का समुच्चय। जैसे आपके पास ये सब समुच्चय हुआ एस, ठीक है, आपने इसके अंदर बिंदु थे इस टाइप से, ये बहुत सारे बिंदु आपके पास पड़े हैं इसमें, अनंत पड़े हैं, ठीक है। आपने क्या किया, फिर ये करा है बिंदु एस के सभी बिंदुओं का समुच्चय, यानी आपने क्या किया कि इतने बिंदुओं को लेके एक समुच्चय बना लिया, फिर इतने बिंदुओं को लेके समुच्चय बना लिया, इतने बिंदुओं को लेके समुच्चय बना लिया, इनको समुच्चय बना लिया, इसमें इनको समुच्चय बना लिया, अब इनको समुच्चय बना लिया, इनको समुच्चय बना लिया, इस टाइप से। तो वो कह रहा है कि इन सबका समुच्चय क्या कहलाएगा हमारे पास, वो कहलाएगा व्युत्पन्न समुच्चय या संवृत समुच्चय। उसको किससे लिखते हैं, एस डैश एस डैश से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। चलिए अगली परिभाषा, छोटी छोटी परिभाषा, ऐसा कुछ है नहीं इनमें समझाने लायक, इसलिए लिख रहा हूँ मैं। परिबद्ध समुच्चय, परिबद्ध समुच्चय क्या होता है? देखो, एक समुच्चय एस परिबद्ध समुच्चय कहलाता है, परिबद्ध समुच्चय कहलाता है यदि कोई धनात्मक वास्तविक संख्या, यदि कोई धनात्मक वास्तविक संख्या के इस प्रकार है कि, इस प्रकार है कि mod less than equal to z और sorry k for all z belongs to S, ठीक है, देखो ये चीज़ क्या है, ये अनुक्रम में आपने पढ़ी थी, अनुक्रम पढ़े थे जब उसमें पढ़ा था ना परिबद्ध अनुक्रम सेकंड ईयर में फर्स्ट पेपर में परिबद्ध अनुक्रम होता था। परिबद्ध अनुक्रम क्या होता था कि अगर हमें कोई ऐसी धनात्मक संख्या मिल जाए, यदि हमें कोई ऐसी धनात्मक संख्या मिल जाए जिसके अनुक्रम के जितने भी पद हैं सारे पद उस धनात्मक संख्या से क्या हों, छोटे हों, तो हम क्या कहते थे, वो नंबर क्या कहलाएगा उसका, परिबद्ध, वो, वो अनुक्रम क्या कहलाएगा, परिबद्ध अनुक्रम कहलाएगा। वही चीज़ इसमें है। इसमें क्या है कि आपका कोई समुच्चय होगा एस, एस में अगर आपका कोई ऐसा धनात्मक संख्या मिल जाए के, जिससे एस के जितने भी अवयव हैं उस के से क्या हो, छोटे हों, के से क्या हो, या तो बराबर हो या छोटे हों, उसको क्या बोलते हैं हम, परिबद्ध समुच्चय बोलते हैं। ठीक है, चलिए अब आता है सव्र, संहित समुच्चय। संहित समुच्चय, संहित समुच्चय क्या होता है, एक समुच्चय जो कि, एक समुच्चय जो कि परिबद्ध तथा संवृत दोनों है, संहित समुच्चय कहलाता है। यानी इसका मतलब यह हुआ कि कोई भी अगर समुच्चय आपका परिबद्ध भी होगा और संवृत भी होगा तो उस समुच्चय को हम क्या बोलेंगे, परि-, संहित समुच्चय बोलेंगे। ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, सहज, संहित समुच्चय। अगली परिभाषा है संबद्ध समुच्चय। संबद्ध समुच्चय ये क्या होता है, समुच्चय एस को, समुच्चय एस को संबद्ध समुच्चय कहते हैं यदि, कहते हैं यदि इस समुच्चय के किन्हीं, इन समुच्चय के किन्हीं दो बिंदुओं, दो बिंदुओं को मिलाने वाले, मिलाने वाले बहुभुजीय चाप के, बहुभुजीय चाप के सभी बिंदु समुच्चय, सभी बिंदु समुच्चय, सभी बिंदु समुच्चय में विद्यमान है।
विद्यमान है एक समुच्चय जो संबद्ध नहीं है, ठीक है, ये है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, समुच्चय एस को संबद्ध समुच्चय कहते हैं यदि इस समुच्चय के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले बहुभुजीय चाप के सभी बिंदु समुच्चय में विद्यमान हैं। जैसे इसको समझाएं अगर, कैसे समझा सकते हैं, देखो ये मिटा रहा हूं ऊपर से। इसका मतलब ये हुआ कि आपने क्या किया, कोई समुच्चय है एस, ठीक है, दो बिंदु है माना ए और बी, यहाँ पे पड़े हुए हैं ये, तो इनको मिलाने वाला, इनको मिलाने वाला जो बहुभुज बने, क्योंकि पॉइंट्स यहाँ भी हैं, बिंदु यहाँ भी होंगे कहीं ना कहीं इन सबके बीच में, तो इनको मिलाने पर जो बहुभुज चाप बनेगा, इनको मिलाने पर जो बहुभुज या तो ऐसे बन सकता है, या तो ऐसे बन सकता है, या ऐसे बन सकता है, या यूं हो के यूं जा सकता है, तो बहुत सारी पॉसिबिलिटी है जाने की, यहाँ से यहाँ मिलाने की। तो इनको मिलाने वाला जो बहुभुजीय चाप बनेगा, तो इन बिंदुओं पे ऐसे समझते हैं, ये एस है, यहाँ ए है और यहाँ बी है, तो इनसे इनको मिलाना है। तो इनको मिलाने का तरीका एक तो ये है, या ये यूं मिल सकते हैं, या ये यूं मिल सकते हैं, या फिर और कोई तरीका यूं घूम के यूं घूम के यूं मिल सकते हैं। तो इनको मिलाने वाली, इनके, इनके पॉइंट्स जो इनको मिला रहे हैं, तो वो कह रहा है कि मिलाने वाले बहुभुजी चाप के सभी बिंदु, तो इस पे जो मिलाने के बीच में यहाँ से यहाँ तक जाने में जो हमने मिलाया है उसमें जितने भी बिंदु आ रहे होंगे, अगर वो उसी समुच्चय में विद्यमान होंगे तो हम क्या कह देंगे उसको, हम कह देंगे संबद्ध समुच्चय बोल देंगे उसको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे है अंतराल का रेखाखंड। अंतराल का रेखाखंड, अंतराल का रेखाखंड क्या होता है, देखो यदि Z1 तथा Z2 सम्मिश्र तल में सम्मिश्र तल में दो बिंदु हैं, दो बिंदु हैं, तब समुच्चय तब समुच्चय Z such that Z बराबर Z1 plus T Z2 minus Z1 zero less than T less than one. सम्मिश्र तल में दो बिंदुओं सम्मिश्र तल में दो बिंदुओं को जोड़ने वाला रेखाखंड कहलाता है, रेखाखंड कहलाता है जिसको Z one comma Z two के द्वारा के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, देखो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास दो बिंदु हैं, ये आपका पास क्या है, कोई समतल है, सम्मिश्र तल है, इसमें दो बिंदु ले लिया आपने, ये जेड वन ले लिया और जेड टू ले लिया, फिर कह रहा है कि जेड वन जेड टू सम्मिश्र तल के दो बिंदु हैं, तब समुच्चय ये वाला सम्मिश्र तल में दो बिंदुओं को जोड़ने वाला रेखाखंड कहलाता है। यानी अगर इस कंडीशन को सेटिस्फाई, इसको जोड़ेंगे हम, इसको यूँ जोड़ेंगे तो इनको जोड़ने वाली जो लाइन होगी, ये वाली लाइन क्या होगी, ये जो लाइन होगी ये क्या कहलाएगी हमारे पास, रेखाखंड कहलाएगी। यहाँ पे टू डी में कार्तीय गुण, कार्तीय समतल होता है जब एक्स और वाई वाला होता है, जो हम उसमें पढ़ते हैं कार्तीय में, कार्तीय रूप में, तो वहाँ पे तो ये लाइन कहलाती है, रेखा कहलाती है, लेकिन सम, सम्मिश्र तल में क्या कहलाएगा, ये रेखाखंड कहलाएगा। और इस वाली कंडीशन को क्या करेगा, ये फॉलो करेगा इस वाली कंडीशन को। ठीक है, इस तरीके से मिलेगा ये। यहाँ पे जेड वन आपको पता है, जेड टू आपको पता है, जेड वन आपको पता है, तो जेड निकाल लेंगे यहाँ से, तो ये रेखाखंड क्या कहलाएगा, जेड कहलाएगा। तो इसको बोलते हैं अंतराल का रेखाखंड। अब आता है बहुभुज। बहुभुज क्या होता है, बहुभुज परिभाषा की बात करें तो क्या होता है, यदि Z one comma Z two dot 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 Z N सम्मिश्र तल के बिंदु हैं, सम्मिश्र तल के बिंदु हैं, तब समुच्चय, तब समुच्चय P बराबर Z one comma Z two Z two comma Z three Z N minus comma Z N सम्मिश्र तल में बहुभुज कहलाता है। सम्मिश्र तल में बहुभुज कहलाता है जिसके जेड वन प्रारंभिक बिंदु तथा जेड टू सॉरी तथा जेड एन बिंदु है। देखो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास कोई तम समतल था, ये था, यहाँ पे जेड वन है, जेड टू है, जेड थ्री है, ऐसे करके कहाँ तक जा रहा है, जेड एन तक जा रहा है। तो आपने क्या किया, पहले इन दो पॉइंट्स को लिया, फिर इन दो पॉइंट्स को लिया, फिर इन दो पॉइंट्स को लिया, फिर इन दो पॉइंट्स को लिया, ऐसे करके यहाँ पे पहुँच जाओगे आप इस टाइप से, ठीक है। तो आपने इन सबका क्या ले लिया, संग ले लिया। इन सबका संग क्या कहलाएगा हमारे पास, बहुभुज कहलाएगा। इन सबका संग क्या कहलाएगा, बहुभुज कहलाएगा। यानी आपने ऑटो डायरेक्ट इनडायरेक्टली क्या किया है कि आपने किसी भी समतल को, किसी भी समतल में जितने भी बिंदु थे उन दो दो बिंदुओं का क्या बना लिया, सेट बना लिया। दो दो बिंदुओं का क्या बना लिया, सेट बना लिया। सेट बनानी समुच्चय बना लिया दो दो बिंदुओं का। फिर उन सबका क्या के ले लिया आपने, संग ले लिया। उन सबका संग लेने के बाद जो आएगा वो क्या कहलाएगा हमारे पास, बहुभुज कहलाएगा, ठीक है। चलिए पॉलीगन जिसको बोलते हैं। और परिभाषाएं हैं वो देख लेते हैं। विवृत प्रांत या क्षेत्र, विवृत प्रांत या क्षेत्र, विवृत प्रांत या क्षेत्र क्या होगा, देखो सम्मिश्र तल में एक सम्मिश्र तल में एक अरिक्त विवृत समु अरिक्त विवृत संबद्ध समुच्चय विवृत प्रांत या क्षेत्र कहलाता है। इसका मतलब यह हुआ कि आपके सम्मिश्र तल में अगर कोई विवृत संबद्ध समुच्चय होगा, विवृत का मतलब क्या बताया था, परिभाषा आपको लिखा ही चुका हूँ, संबंध की भी लिखवा चुका हूँ। अगर कोई भी किसी भी सम, कोई भी समुच्चय समतल तल में क्या होगा, विवृत और संबद्ध होगा, तो वो क्या कहलाएगा, विवृत प्रांत या क्षेत्र कहलाएगा। अगली परिभाषा है आपकी सतत चाप। सतत चाप सम्मिश्र समतल में समीकरण z बराबर S T plus I Y T, sorry X है ये, X T plus I Y T से निर्धारित बिंदुओं से निर्धारित बिंदुओं का समुच्चय।